नमस्कार मेरे अजीज साथियों, मेरे यूट्यूब चैनल में स्वागत है। अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब कर दें, नोटिफिकेशन की घंटी दबा दें ताकि मेरा वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। दोस्तों, फिर हम आपके सामने हरण हरितकी लाया हूं। दोस्तों, यह औषधि आयुर्वेद में इसका उपयोग बहुत किया जाता है। यह रोगों और मलों का हरण करती है। इसके उपयोग से शरीर के अनेक रोगों को दूर करती है। हरितकी यदि चबा कर खाई जाए तो जठरान की वृद्धि करती है। सिल पत्थर पर पीस कर खाई जाए तो मल शोधन करती है। उबाल कर खाई जाए तो मल को रोकती है। भून कर खाई जाए तो त्रिदोष को दूर करती है और भोजन के साथ सेवन करने से बुद्धि बल तथा इंद्रियों को विकसित करती है। पित्त कफ तथा वायु को नष्ट करने वाली एवं मूत्र विष्ठा तथा मल पदार्थों का विरेचन करने वाली होती है। यदि वही हरितकी भोजन कर चुकने के बाद ऊपर से खाई जाए तो अन्न तथा पान संबंधी दोषों को एवं वात पित्त तथा कफ से उत्पन्न होने वाले विकारों को शीघ्र हरने वाली होती है। सेधा नमक के साथ खाने से कफ, शक्कर के साथ खाने से पित्त, घृत के साथ खाने से वात संबंधी रोग और गुड़ के साथ खाने से समस्त व्याधियों को दूर करने वाली होती है। हरितकी श्रेष्ठ मृदु विरेचक द्रव्य है। इससे किसी प्रकार की हानि नहीं होती है। शरीर की सभी क्रियाएं इसके सेवन से सुधरती है। इसका उपयोग जीर्ण ज्वर, अतिसार, रक्ततिसार, अर्श, नेत्र रोग, अजीर्ण, प्रमेह, पांडु, अमल पित्त, कमला आदि में लाभदायक है। आधुनिक प्रयोग से भी इसकी विभिन्न रोगों में उपयोगिता सिद्ध हुई है। जीर्ण कास अर्श आदि में अगस्त हरितकी का सेवन करना चाहिए एवं व्याधि हरितकी आदि योग के रूप में भी इसका व्यवहार किया जाता है। त्रिफला चूर्ण, अभयारिष्ट, पाथ्यादि क्वाथ आदि अन्य प्रमुख योग हैं जो मार्केट में मेडिकल स्टोरों पर उपलब्ध हैं, वो मिल जाते हैं। हरितकी वर्ण रोपक है। मुख वर्ण पुराने घाव तथा अर्श बवासीर में इसका लेप लाभप्रद है। दांत के मंजन के लिए इसका महीन चूर्ण उपयोगी है। छोटी हरितकी मृदु विरेचक है। जीर्ण विबंध एवं बवासीर में इसका अच्छा उपयोग होता है। चूर्ण तीन से छः ग्राम की मात्रा है। आज की जानकारी यहीं समाप्त करते हैं। मिलते हैं नई जानकारी के साथ। नमस्कार। Desi Ayurved.